तो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, sainikmantra में आपका फिर एक बार स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़े पैमाने पे अच्छी नौकरी की vacancy आई हुई है, पूरी तरह से Exservicemen भाइयों के लिए है और पूरी तरह से परमानेंट जॉब है। तो आज इस वीडियो में हम इसके बारे में पूरे विस्तार से डिस्कस करेंगे। दोस्तों, मेरी एक रिक्वेस्ट है, इस vacancy के बारे में मैं आपको सारी डिटेल्स बताऊंगा, सब कुछ बताऊंगा, आपके फ्यूचर के बारे में भी बताऊंगा, लेकिन अगर ये vacancy आपके काम की नहीं है तो प्लीज इस वीडियो को दूसरों के पास शेयर करिएगा। हो सकता है किसी और को इस vacancy की जरूरत हो। आपके एक शेयर से किसी और एक की जिंदगी बन सकती है, किसी को रोजगारी मिल सकती है। तो और दोस्तों, बहुत मेहनत लगती है यह सब रिसर्च करने में, उसके बाद मैं आपके पास इंफॉर्मेशन ला पा रहा हूं, तो प्लीज इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और ऐसे ही बेहतरीन और आपके काम के उपयोगी वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज। तो दोस्तों, कितनी vacancy है और किस जगह पे vacancy है, क्या लोकेशन है, आपकी जॉब की डिस्क्रिप्शन क्या रहेगी, आपको क्या काम करना होगा, और सबसे जरूरी बात कि आप जिस संस्था के साथ, जिस ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करने जा रहे हो उसका भविष्य कैसा है, उसका फ्यूचर कैसा है, वो क्या काम कर रही है और उसके साथ में काम करते हुए आपका फ्यूचर कैसे रहेगा, किस तरह से अप्लाई करना है, ये सारी डिटेल्स इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। अगले पांच मिनट में आपको ये सारी डिटेल्स पता चल जाएगी। तो टोटल vacancy है 1750, यानी कि बहुत ही बड़े पैमाने पे vacancy है। अगर वाकई में आप किसी जॉब को ढूंढ रहे हैं, परमानेंट बेसिस पे किसी जॉब को ढूंढ रहे हैं, तो इस मौके को आपको चूकना नहीं चाहिए। vacancy कहां पर है? PMI electro mobility solution private limited, ये कंपनी का नाम है। इस कंपनी ने 1750 vacancy निकाली है सिर्फ Exservicemen भाइयों को लेने के लिए। सबसे पहले तो जानना यह जरूरी हो जाता है कि जिस कंपनी ने vacancy निकाली है, क्या वो आपके काम करने लायक है, क्या वो कंपनी का भविष्य क्या है और उसके साथ आपका फ्यूचर कैसा रहेगा, आपका भविष्य कैसा रहेगा। तो शॉर्ट में थोड़ा कंपनी के बारे में बता देता हूं। PMI electro mobility solution private limited पिछले 30 सालों से काम कर रही है। पहले इसका नाम हुआ करता था पीएमओ कोचिस। दिल्ली की यह कंपनी है। 2017 में इसका नाम बदल के रख दिया गया PMI electro mobility private solutions. तो कंपनी किस फील्ड में काम कर रही है दोस्तों? आजकल भारत सरकार नए वाहन ला रहे हैं जो कि इलेक्ट्रिक से चलते हैं, बैटरियों से चलते हैं। तो इस फील्ड में एक बहुत बड़ा फ्यूचर, बहुत बड़ा भविष्य भारत सरकार को दिखाई दे रहा है। तो आजकल भारत सरकार इन कंपनियों के ऊपर और इन चीजों के ऊपर ज्यादा तवज्जो दे रही है। तो PMI electro mobility solution private limited यही काम करती है। यह कंपनी ऐसी बसें बनाती है। इस फील्ड में बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, टाटा जैसी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, लेकिन उनमें से एक ये भी कंपनी है जो इलेक्ट्रिक से चलने वाली बसें बना रही है। ऑलरेडी इस कंपनी ने 1000 टेंडर ले लिए हैं। ओके, ये तो हुई कंपनी की बात। अब ये जानते हैं कि आपका जॉब का डिस्क्रिप्शन कैसा है, आपको इसमें किस तरह का काम करना है। देखिए, 1750 vacancy कंपनी दे रही है, इसमें कंपनी सिर्फ Exservicemen को ले रही है। आजकल दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल भी Exservicemen को बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं। उसी हिसाब से इन्होंने भी Exservicemen के टैलेंट को पहचाना है, उनकी मेहनत को पहचाना है। मैं पहले भी कहता रहा हूं कि आपके टैलेंट की, हमारे टैलेंट की बहुत सारी बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशन और बड़ी-बड़ी कंपनियों को ज़रूरत होती है। तो 1750 Exservicemen चाहिए इस कंपनी को एज ए ड्राइवर। Exservicemen जो जेसीओ रैंक से रिटायर्ड हुए हैं उनको स्टेशन मैनेजर के तौर पे रखा जाएगा, यानी कि स्टेशन मैनेजर की ड्यूटी दी जाएगी। जैसे आर्मी में एक एमटी जेसीओ होते हैं, गाड़ियों की काउंटिंग, ड्राइवर्स की काउंटिंग, उनकी देखभाल करना, उनको मैनेज करना, इस टाइप का जेसीओ लोगों का काम रहेगा। और Exservicemen भाइयों का काम रहेगा जो एज ए ड्राइवर भर्ती हो रहे हैं उनका काम रहेगा इस बस, बस को चलाना। अच्छा, अब बात करते हैं कि इस vacancy को लेने के लिए आपके पास क्या-क्या क्वालिटी होनी चाहिए, क्या-क्या शर्तें कंपनी ने मांगी है। सबसे पहले तो एजुकेशन की बात करते हैं। ओनली 8वीं पास Exservicemen चाहिए, जिन्होंने 8वीं पास कर रखी है वो सर्विसमैन भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी शर्त, उनके पास हैवी ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। एम्प्लॉयमेंट के टाइम पे 5 साल पुराना लाइसेंस होना चाहिए कम से कम, ये कंपनी ने एक शर्त रखी हुई है। इसके अलावा कम से कम 3 साल का एक्सपीरियंस चाहिए इंडिया में हैवी व्हीकल चलाने का, जो आपने ऑलरेडी फौज में कर रखा है। और मिनिमम हाइट चाहिए 5 फीट 3 इंच की। ड्राइविंग के मामले में किसी भी तरह का कोई कोर्ट केस उसके पास पेंडिंग नहीं होना चाहिए। ये तो हुई Exservicemen जवानों की बात जिन्होंने एज ए ड्राइवर काम करना है। अब ये जान लेते हैं कि एज ए जेसीओ जो रिटायर्ड है उनको क्या-क्या क्राइटेरिया चाहिए। तो दो शर्तें उनके लिए। कंपनी ने ये मांगा है कि इनका बैकग्राउंड टेक्निकल या मैकेनिकल साइड से होना चाहिए। ड्राइविंग एमटीबी मैकेनिकल साइड से आता है और बाकी सारे कई सारे ट्रेड्स होते हैं जो कि टेक्निकल साइड से आते हैं। ओके, और कंपनी ये भी कह रही है कि इन सभी ड्राइवर्स को और जेसीओ साहब को जिनकी भी एम्प्लॉयमेंट होगी उनको एक महीने के लिए ट्रेनिंग भी दी जाएगी कि आपको कंपनी के साथ में किस तरह से काम करना है। तो ये भी एक बहुत अच्छी सुविधा है, आपको किसी कंफ्यूजन में रहने की जरूरत नहीं है। अच्छा, तो अब बात कर लेते हैं कि आप अगर इसमें एम्प्लॉयमेंट लेते हो तो आपको काम कहाँ पर करना होगा, कहाँ कहाँ आपका जॉब लोकेशन होगा, कहाँ कहाँ पर आपकी पोस्टिंग आएगी। तो देखिए 14 सिटीज इन्होंने मेंशन किए हुए हैं कि आपको इस जगह पे काम करना हो सकता है। लखनऊ है, कानपुर, गोरखपुर, वाराणसी, मथुरा, प्रयागराज, झांसी, शाहजहाबाद, मुरादाबाद, आगरा, मेरठ, अलीगढ़, गाजियाबाद और बरेली। इन 14 सिटियों का इन्होंने मेंशन किया हुआ है। पूरे सिटी उत्तर प्रदेश के हैं, आपको लोकेशन वही मिलेगा जॉब करने के लिए, आपका काम वहीं पर होगा। तो इस मौके का आप फायदा उठा सकते हो। आपको अगर इस vacancy की जरूरत नहीं है तो किसी और को शेयर जरूर कीजिएगा। अच्छा, अब बात करते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। तो आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूं पूरा एड्रेस और ईमेल और कॉन्टैक्ट नंबर।
अप्लाई आपने पूरे डॉक्यूमेंट्स, आपके सर्विस के पूरे डॉक्यूमेंट, जिसमें कि आपकी डिस्चार्ज बुक आ जाएगी, आपका हेल्थ रिकॉर्ड आ जाएगा, आप और सबसे इंपॉर्टेंट आपका ड्राइविंग लाइसेंस होगा और एक छोटी सी एप्लीकेशन लिख के आपने स्क्रीन पे दिखाए हुए पते पे पोस्ट कर देना है, रजिस्टर्ड कर देना है या स्पीड पोस्ट कर देना है, या फिर दिखाए गए ईमेल के ऊपर आपने ईमेल कर देना है। इससे आपकी एप्लीकेशन दर्ज हो जाएगी। इससे भी ज़्यादा अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो स्क्रीन के ऊपर मैं इसके कॉन्टैक्ट नंबर दिखा रहा हूं, आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे बात करके और ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज के वीडियो में बहुत काम की चीज़, बहुत काम की जानकारी। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे। खुश रहिए, मस्त रहिए, हंसते रहिए। नमस्कार, जय हिंद।